Hello everyone, welcome back to GK Acer. तो आज हम लाए हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो आपने यहाँ पे लिखा हुआ देखा है First in India, ठीक है। तो जो Current Affairs में होते हैं First in India, तो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि फर्स्ट मेथनॉल रन बसेस कहाँ पे स्टार्ट हुए या फिर फर्स्ट अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे स्टार्ट हुआ, है ना। तो आपने ऐसे क्वेश्चन बहुत देखे होंगे और ये तो सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन तो इतना रिपीट हुआ है, फर्स्ट स्टेट ब्लाइंडनेस पॉलिसी किसने लॉन्च की है, किस स्टेट ने इसे लॉन्च किया है। तो ऐसे क्वेश्चन आजकल के एग्जाम में बहुत देखे जा रहे हैं। तो हम यहाँ पे सारे ये जो कंटेंट है, यानी कि जो Current Affairs में First in India है, उनको क्लियर कर लेते हैं, कवर कर लेते हैं। और साथ में आपको हम यहाँ पे वर्ल्ड का जो है उसके भी एक दो क्वेश्चंस हैं उनको भी इंक्लूड कर लेंगे, तो आपको अलग से कोई वीडियो यहाँ पे देखना नहीं पड़ेगा उसके लिए। और हमने यहाँ पे आपके लिए पूरे सेवेंटी क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं, जो सारे जो हैं इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, कोई सा भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप पूरा कंटेंट देख लीजिए, आपको ही समझ में आ जाएगा कि पूरा ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। बहुत ईजी है, आपको याद करना इतना कोई टफ नहीं लगेगा। तो पूरा वीडियो बस देख लीजिए। और साथ में गाइज़ अगर आपको इसका जो पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, मैं आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में। तो बहुत लोगों की डिमांड थी कि आपको पीडीएफ चाहिए था, तो हम उसको, अ, टेलीग्राम हमने रिसेंटली स्टार्ट किया, तो उसमें हमने कुछ कुछ पीडीएफ्स को अपलोड किया है और आगे आगे जो है हम इन पीडीएफ्स को अपलोड करते रहेंगे। तो अगर आपको पीडीएफ्स चाहिए तो हमारे चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। और साथ में हम वहाँ पे कुछ क्विजेज़ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को भी इंक्लूड करते हैं, तो उससे आपकी हेल्प होगी, राइट। तो चलिए अब बिना देर के हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, वर्ल्ड का हाईएस्ट वेदर स्टेशन, ठीक है, is build at, तो ये कहाँ पे बिल्ड किया गया है आपको बताना है। तो ये जो है बिल्ड किया गया है माउंट एवरेस्ट पे, ठीक है। तो देखिए एक्चुअल में माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है, एट एट फोर नाइन मीटर्स, ठीक है। और ये जो स्पेस स्टेशन है इसको एट एट टेन मीटर्स के हाईएस्ट मतलब ऊंचाई पर इसे बनाया गया है, तो आपको इसे याद रखना है, ठीक है। तो और साथ में गाइस देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। तो आपने अभी माउंट एवरेस्ट के बारे में पढ़ा, तो आप जानते हैं कि माउंट एवरेस्ट जो है टॉलेस्ट माउंटेन है पूरे वर्ल्ड का, और साथ में ऑब्वियसली एशिया का भी ये टॉलेस्ट है, ठीक है। अब डिफरेंट जो कॉन्टिनेंट है उनके डिफरेंट डिफरेंट हाईएस्ट माउंटेन्स हैं, उसको एक बार आप देख लीजिए। तो देखिए एफ्रा, अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो, ठीक है, ये सबसे हाईएस्ट वहाँ का माउंटेन है। इसी प्रकार हमने सारे यहाँ पे आपको दे दिए हैं continent wise tallest mountains of each continent, तो आपको ये सब एक बार पढ़ लेना है, ठीक है। ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट है जो अफ्रीका का है, ये एग्जाम में रिपीटेडली कभी-कभी पूछा जाता है, तो आप इसे ज़रूर याद रखें, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, first nuclear plant of North India will be built in which state. तो पहला न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे इसे बिल्ड किया जाने वाला है, किस स्टेट में आपको बताना है। तो इसे जो है बनाया जा रहा है हरियाणा में, ठीक है। तो हरियाणा में गोरखपुर में बनाया जा रहा है इसे। तो देखिए ये है न्यूक्लियर प्लांट, ठीक। तो देखिए नेक्स्ट है, तो देखिए यहाँ पे गाइस सबसे पहला न्यूक्लियर प्लांट जो है ये कहाँ पे बनाया गया था? आपसे ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो पहला न्यूक्लियर रिएक्टर जो था हमारे इंडिया का, उसका नाम था अप्सरा, ठीक है, अप्सरा उसका नाम था। और इसको जो है बनाया गया था कहाँ? 1956 में। तो 1956 में हमारा पहला न्यूक्लियर रिएक्टर जो है बनाया गया था इंडिया में। आपको बताना है कि ये कहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। तो हमें कमेंट में करके बताएं कि ये किस जगह पे बनाया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the name of India's first AI chatbot powered by ChatGPT? तो पहला एआई चैटबॉट का नाम क्या है आपको बताना है। तो आपने अभी सुना होगा चैट जीपीटी के बारे में, बहुत फेमस हो रहा है, है ना। तो इसका जो नाम है इन्होंने रखा था लेक्सी, और इसे जो है एक कंपनी है, फिनटेक फर्म है जिसका नाम है वेलोसिटी, उसने इसे यहाँ पे लॉन्च किया है। Okay, next question, which fintech became first to launch UPI lite fest feature? ठीक है, तो यूपीआई लाइट फीचर ये देने वाली पहली फिनटेक कंपनी कौन सी बन गई है? तो ये है बन गई है यहाँ पे पेटीएम पेमेंट्स बैंक। तो आपको अगेन इसे बहुत अच्छे से याद रखना है। तो ये जो होता है यूपी यूपीआई लाइट फीचर, ये होता क्या है? ये बस फास्ट रियल टाइम ट्रांजैक्शन देता है विथ अ सिंगल क्लिक, ठीक है। इसको डिज़ाइन किया था किसने? एनपीसीआई ने। तो एनपीसीआई का फुल फॉर्म, एनपीसीआई का फुल फॉर्म होता है national payments corporation of India, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछा जाता है, आपसे पूछा जाएगा कि पी स्टैंड क्या करता है एनपीसीआई में, ऐसे क्वेश्चन देखे जाते हैं एग्जाम में, तो इसे याद रखिएगा। और ये जो है यूपीआई लाइट फीचर जो है ये पेटीएम बैंक का, इसको लॉन्च किया गया है by Reserve Bank of India के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country passed menstrual leave law first time in Europe? ठीक है, तो यूरोप में सबसे पहले मेंस्ट्रुअल लीव देने वाली कंट्री कौन सी बन जाती है? तो यहाँ पे सबसे पहली कंट्री बन गई है स्पेन, ठीक है। इसके अलावा मेंस्ट्रुअल लीव देने वाली अदर कंट्रीज़ कौन कौन सी एक बार देख लीजिए, Japan, Taiwan, Indonesia, South Korea and Zambia, ठीक है। तो ये सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ पे मेंस्ट्रुअल लीव दिया जाता है वुमेन को। तो आपको ये याद रखना है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे कोई भी मेंस्ट्रुअल लीव नहीं दी जाती, ठीक है। तो ऑप्शन में आपको ये दिया रहेगा और एक और कोई और दिया रहेगा, तो आपको उनमें से टिक करना रहेगा, ठीक है। तो इसको आपको अच्छे से याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, which country's army got world's first fully operational swarm drone system? ठीक है, तो स्वार्म ड्रोन सिस्टम होता क्या है? ये एक तरीके से बहुत सारी ऐसे ड्रोन होती हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये जो है तो डिफरेंट आर्मी मिशंस जो होती हैं वहाँ पे काम आती हैं, ठीक है। तो इसे यहाँ पे स्टार्ट किया गया है बाई इंडियन आर्मी, ठीक है, सॉरी इंडिया के द्वारा इसे बनाया गया है और ये दिया गया है टू इंडियन आर्मी।
तो ये जो स्वार्म ड्रोन सिस्टम है इसे बनाया गया है new space research and technology के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है A I I B to open first overseas office in which city, ठीक है। तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। इसने अपना पहला ओवरसीज़ ऑफिस कहाँ पे स्टार्ट किया है आपको ये बताना है। तो इन्होंने ये स्टार्ट किया है अबू धाबी में, जो कि यूएई में है। बात करें इस बैंक की, ए आई आई बी की बैंक की, इसे फाउंड किया गया था 2016 में। इसका हेडक्वार्टर जो है ये बीजिंग चाइना में है और इसके मेंबर्स टोटल अभी फ़िलहाल हैं 106। तो आपको ये सारे पॉइंट्स को भी याद रखना है। गाइज़ अगर आपको अभी तक वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ठीक है, क्योंकि इससे क्या होता है हमारी बहुत हेल्प होगी। तो आपको किसी भी तरीके से अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को लाइक करें। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है Rayyanah Barnawi will be the first female astronaut of which country. तो ये रायना बर्नवी जो है ये पहली फीमेल एस्ट्रोनॉट है किस कंट्री की, ये बताना है आपको। तो ये है सबसे पहली एस्ट्रोनॉट ऑफ सऊदी अरेबिया, है ना। और फर्स्ट अरब कंट्री जो गई थी स्पेस में, आपको ये भी एक्स्ट्रा पॉइंट याद रखिए, ये थी यूएई, ठीक है। तो ये यूएई जो थी पहली अरब कंट्री थी जो स्पेस में गई। अगला क्वेश्चन देखिए, which city became first urban body in the country to introduce green bonds, ठीक है। तो पहली सिटी जो यहाँ पे हमारे कंट्री में ग्रीन बॉन्ड्स इशू कर रही है, ऐसी कंट्री कौन है? तो यहाँ पे ये बन जाती है इंदौर, ठीक है, इंदौर यानी कि मध्य प्रदेश में है। तो ये जो ग्रीन बॉन्ड होता है ये किस लिए यूज़ होगा? इसको यूज़ किया जाएगा to set up solar power plant, ठीक है। तो ग्रीन बॉन्ड क्या होता है अगर आपको नहीं पता तो देखिए हमने यहाँ पे एक पिक्चर यहाँ पे इंक्लूड की है जो आपको समझाता है ग्रीन बॉन्ड को बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। Next question, India's first green solar panel factory to be built in which state. तो इंडिया की पहली जो ग्रीन सोलर पैनल फैक्ट्री है ये कहाँ पे बनाई जाने वाली है आपको ये बताना है। तो ये बनाई जा रही है इन उत्तराखंड, है ना, और ये बिल्ड की जा रही है बाय ल्यूमिनस, ये एक कंपनी का नाम है जो इसे बिल्ड कर रही है। नेक्स्ट देखिए, which is the first Indian union territory to complete shift to e governance mode, ठीक है। तो ई गवर्नेंस मोड यानी कि सब कुछ यहाँ का जो काम होगा गवर्नमेंट का ये यहाँ पे डिजिटली होगा। तो ये पहली यूनियन टेरिटरी ऐसी बन जाती है कौन? तो ये हमने आपको ऑलरेडी मंथली Current Affairs में भी बहुत बार बताया था, ये यहाँ पे बन जा रही है Jammu Kashmir. Okay, next question, which state will be the first green energy state by the end of 2025। तो ग्रीन एनर्जी स्टेट बन जाएगी बाय द एंड ऑफ 2025। तो ऐसी कौन सी स्टेट है? तो ये जो है डिक्लेयर किया गया है बाय हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश के जो सीएम है सुखविंदर सिंह सुक्खू, इन्होंने यहाँ पे ये डिक्लेयर किया था कि जो हिमाचल प्रदेश है 2025 तक जो है ग्रीन एनर्जी स्टेट बन जाएगी, राइट। और इसके अलावा और भी एक टारगेट है इंडिया का, क्या ये आपको पता होना चाहिए कि नेट जीरो कार्बन एमिशन हम अचीव कर लेंगे बाई 2070। तो आपको ये वाला पॉइंट भी बहुत अच्छे से याद रखना है। और ये अभी जो एग्ज़ाम हुआ है एसएससी का, वहाँ पे बार बार पूछा भी गया था, ठीक है। ऐसे जो टारगेट्स होते हैं ये पूछे गए हैं आपके एग्ज़ाम में, तो आपको ये बहुत अच्छे से याद रखना है, ओके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला है who has launched India's first national assessment regulator PARAKH. ये क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में पूछा जा रहा है और साथ में आप कोई भी मॉक कर लें वहाँ पे आपको डेफिनेटली ये क्वेश्चन देखा जाएगा, ठीक है। तो ये परख जो है ये लॉन्च किया गया है बाई एन सी आर टी, है ना। तो परख का फुल फॉर्म बहुत इम्पोर्टेंट है आपके लिए, performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। इसको लॉन्च किया गया है बाई एन सी आर टी और इसको न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई थी 2022 में उसके तहत यहाँ पे इसे लॉन्च किया गया था, right. Next question, what is the name of India's first five G enabled drone. तो इंडिया की पहली फाइव जी इनेबल्ड इनेबल्ड जो ड्रोन है उसका यहाँ पे नाम है स्काई हॉक और इसको जो डेवलप किया गया है ये किया गया है by I G drones, okay. Next question, which country approved world's first vaccine for declining honey bees. तो जो हनी बी डिक्लाइन हो रही है उसको ठीक करने के लिए यहाँ पे एक वैक्सीन को अप्रूव किया गया है। तो ये किस कंट्री ने अप्रूव किया आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसको अप्रूव किया गया है बाई यूएसए। तो ये डेवलप किसके द्वारा किया गया है? दलान एनिमल हेल्थ, ये एक यूएस की कंपनी है जिसने इसे डेवलप किया है। और ये जो है अमेरिकन फाउल ब्राउड डिसीज़, एक डिसीज़ है जो बहुत अभी पॉपुलर हुई थी, उसकी वजह से हनी बीज की यहाँ पे डिक्लाइनिंग हो रही थी, मतलब कम हो रहे थे, पॉपुलेशन कम हो रही थी, तो उसको ये ठीक करेगा। और ये जो ये डिसीज़ है, है ना, अमेरिकन फाउल ब्राउड डिसीज़, ये कॉज होता है बाय एक बैक्टीरिया, ठीक है। इस बैक्टीरिया का नाम देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, आपसे इतना कोई डेप्थ में नहीं पूछेगा, बट आपको जस्ट क्योंकि हम सारा इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंक्लूड कर रहे हैं, हमने आपके लिए यहाँ पे इसे भी इंक्लूड किया है। तो बैक्टीरियम पेनीबैसिलस इसका नाम है, जिसकी वजह से ये अमेरिकन फाउल ब्राउड डिसीज़ होता है, है ना। तो उससे ये प्रोटेक्ट करेगा ये जो वैक्सीन इन्होंने बनाया है, right. Next question, who became first women officer deployed at Siachen at over fifteen thousand sixteen hundred six hundred feet, ठीक है। तो सियाचिन में डिप्लॉय होने वाली पहली वुमेन ऑफिसर बन गई हैं कौन? शिवा चौहान, ओके। शिवा चौहान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर वुमेन से रिलेटेड फर्स्ट वुमेन करके कोई क्वेश्चन आ रहा है आपके मतलब न्यूज़ में या फिर करंट अफेयर्स में, तो आपको वो डेफिनेटली अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। सियाचिन ग्लेशियर जो है वर्ल्ड की हाईएस्ट बैटल फील्ड है। और इसके अलावा एक और देखिए, India's first Muslim women fighter pilot की जो फाइटर पायलट थी ये थी सानिया मिर्ज़ा, ठीक है। ये वो सानिया मिर्ज़ा नहीं है, ये अलग हैं।
तो ये इनका नाम भी सानिया मिर्ज़ा है, जो पहली मुस्लिम वुमेन फाइटर पायलट थी। ओके, तो आपको दो पॉइंट यहाँ पे याद रखना है। पहला क्या कि पहली वुमेन जो डिप्लॉय हुई हैं सियाचिन में वो हैं शिवा चौहान, और इंडिया की first Muslim women fighter pilot हैं Sania Mirza, right. Next question, Nitin Gadkari inaugurated Zuari bridge, India second largest cable bridge in which state? ठीक है, तो जुआरी ब्रिज ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है बाय नितिन गडकरी। ठीक है, तो बताइए जल्दी से नितिन गडकरी कौन से मिनिस्टर हैं हमारे इंडिया के। और इसके बाद तो ये जो जुआरी ब्रिज है इसको लॉन्च किया गया था या फिर इनॉग्रेट किया गया था गोवा में। बात करें गोवा की, सीएम यहाँ के प्रमोद सावंत हैं, गवर्नर जो है यहाँ के श्रीधरन पिल्लाई हैं। ओके, इसके अलावा एक और देखिए यहाँ पे sea link Bandra Worli sea link यहाँ पे मुंबई में इनॉग्रेट किया गया था, जो कि इंडिया का लॉन्गेस्ट केबल स्टेट ब्रिज है। ओके, चलिए next question, who became first women officer to be posted at B R O? ठीक है, बी आर ओ का फुल फॉर्म पहले देख लीजिए, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो पहली वुमेन ऑफिसर जो पोस्ट हुई थी बी आर ओ पे वो कौन है ये आपको बताना है। तो ये बन गई हैं सुरभि जखमोला। ठीक है, बात करें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की, इसे फाउंड किया गया था 1960 में, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली है और इस ये आती है अंडर डिफेंस मिनिस्ट्री। ठीक है, चलिए next question, in which city will India's first centre of excellence in online gaming be setup? तो ऑनलाइन गेमिंग में ये जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है ये सेटअप होने वाला है कहाँ पे? शिलोंग में। इसके बाद इसे किसने अनाउंस किया है? राजीव चंद्रशेखर ने इसे अनाउंस किया था। Next question, who became the first female Sikh जज of USA? First female Sikh जज ऑफ यूएसए बन गई हैं कौन? मनप्रीत मोनिका सिंह। तो आपको ये वाला पॉइंट भी बहुत अच्छे से याद रखना है। Next, which state became India's first fully digital banking state? तो इंडिया का पहला fully banking state, digital banking state बन गया है केरला। तो ये सब मैंने आपको Current Affairs में करवाया था। अगर आपको पूरा Current Affairs देखना है, हमने पूरी प्लेलिस्ट बनाई है यहाँ पे मंथली Current Affairs की, आपको लिंक यहाँ मिल जाएगा, आप जाके पूरे मंथली Current Affairs को देखिए। वीकली भी हम अपलोड करते हैं, बट मंथली आप अभी पढ़ लीजिए क्योंकि आपको रिवीजन बस करना है एग्जाम्स के लिए। ठीक है, तो आपको लिंक यहाँ पे मिल जाएगा और साथ में आप ये वाला भी कवर कर लीजिए। ठीक है, तो देखिए, which state became first in India to induct robotic elephant for ritual diet duties? ठीक है, तो रिचुअल ड्यूटीज़ यानी कि पूजा पाठ में यहाँ पे रोबोटिक एलिफेंट का यूज़ किया जा रहा है, तो ये किस स्टेट में हो रहा है ये आपको बताना है। तो ये किया जा रहा है केरला में। Okay, next, North East first compressed biogas plant has been unveiled in which state? तो नॉर्थ ईस्ट का पहला कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट जो है इसे बनाया गया है इन असम, है ना। तो इसको अनवील किया गया था असम के जो सीएम है कौन, हिमंत बिस्वा शर्मा, इनके द्वारा। और ये एशिया का जो लार्जेस्ट कंप्रेस्ड बायोगैस है ये कहाँ पे है, ये पंजाब में है। और एशिया का लार्जेस्ट बायो सीएनजी प्लांट कहाँ पे है, ये इंदौर में है। ओके, ग्रीन बॉन्ड किसने इशू की है, ये भी इंदौर ने की है। Okay, next, India's first liquid mirror telescope has been inaugurated in which state? तो इंडिया का पहला टेलीस्कोप में लिक्विड मिरर टेलीस्कोप जो है इसे यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है उत्तराखंड में। Okay, next question, India's first marina to be build in which state? तो इंडिया का पहला मरीना कहाँ पे बनने वाला है, ये बनने वाला है इन कर्नाटका। तो देखिए इस तरीके से होता है मरीना, मतलब क्या होता है, एक स्मॉल हार्बर होता है जहाँ पे सारे बोट्स को, यानी जो छोटे बोट्स होते हैं उनको रखा जाता है। तो कर्नाटका के बाइंदूर में ये बनाया जाने वाला है। Okay, next, who became first women to command battalion in Ladakh border? तो यहाँ पे वुमेन जो कमांड करेंगी बटालियन को इन लद्दाख बॉर्डर बन गई हैं कौन, गीता राणा नेगी। इसके अलावा देखिए सलीजा धामी कौन है, first women to command front line IAF combat है। भावना कांत कौन है, ये फर्स्ट फीमेल फाइटर पायलट है। और हमने अभी पढ़ा था Indian Muslim female fighter pilot कौन है, तो आपको वो बताना है, हमने पढ़ा अभी अभी है ना। चलिए next, which state became first state to use robotic technology to clean manholes? ठीक है, तो मैन होल्स को क्लीन करने के लिए रोबोटिक टेक्नोलॉजी की यूज़ करने वाली स्टेट बन जाती है यहाँ पे Kerala. Next, who became the fastest Indian to swim across Palk Strait under 21? ठीक है, तो यहाँ पे फास्टेस्ट जिन्होंने यहाँ पे इसे स्विम किया है, है ना, पाल्क स्ट्रेट। पाल्क स्ट्रेट क्या है, इंडिया और श्रीलंका की जो वाटर बॉर्डर है, है ना, उसको कहा जाता है पाल्क स्ट्रेट। तो इसे यहाँ पे स्विम कर लिया है संपन्न रमेश सिलार ने। Okay, next question, India's first AC double decker electric bus launched in which city? तो AC double decker electric bus को यहाँ पे लॉन्च किया गया था मुंबई में, है ना। इसके बाद देखिए वर्ल्ड की longest double decker bridge metro जो है, है ना, ये बनाई जा रही है in Nagpur. Next question, Yaya Tso became which states और यूटीज फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट? ठीक है, तो याया सो जो है कहाँ की बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बन गया है, ये आपको बताना है। तो ये बन गया है लद्दाख का फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। और याया सो लेक जो है इसे हम बर्ड्स पैराडाइज भी कहते हैं, तो उसका नाम अदर नेम है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of first India's first intranasal COVID nineteen vaccine? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको हर मॉक में भी ये मिलेगा, ये वाला क्वेश्चन भी। तो फर्स्ट इंडिया का first intranasal COVID nineteen vaccine जो है इसका नाम है इनकोवैक, और ये आपसे पूछा जाता है कि ये डेवलप किसने किया है। ठीक है, तो इसको डेवलप किया गया है बाय भारत बायोटेक और इसे अप्रूव किया गया है बाय डी सी जी आई। और इसके अलावा देखिए कोविफेंस और एनोकोवैक्स ये दोनों एक और वैक्सीन्स हैं। कोविफेंस जो है first plant derived COVID vaccine है और एनोकोवैक्स जो है फर्स्ट कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है फॉर एनिमल्स। तो आपको ये दोनों भी याद रख लेना, एक्स्ट्रा पॉइंट है आपके लिए। Okay, next question, what is the name of India's first A I chatbot for agriculture? तो एग्रीकल्चर का पहला ए आई चैटबॉट यहाँ पे इसका नाम क्या है? आमा कृषि ए आई। ठीक है, ये लॉन्च किया गया था बाई उड़ीसा गवर्नमेंट गवर्नमेंट। तो उड़ीसा के जो गवर्नर हैं गणेशी लाल, उन्होंने यहाँ पे इसे इनॉग्रेट किया था। Okay, next question, which district became India's first constitution literate district? तो इंडिया का पहला कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट जो है ये बन गया है कोल्लम। कोल्लम कहाँ पे है? केरला में है। कोल्लम एक डिस्ट्रिक्ट है केरला में, जो कि अभी हमारा फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बन चुका है। Okay, next question, which state became first state to implement blindness control policy? तो ये क्वेश्चन बन जाता है आपका बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो पहली स्टेट जिसने ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है ये बन जाती है राजस्थान। ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव है राइट टू साइट। अगला क्वेश्चन देखिएगा, who has launched world's longest river cruise on January? तो वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज इसे लॉन्च किया गया था बाय नरेंद्र मोदी। इसका नाम क्या है? गंगा विलास क्रूज, जो कि वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट लग्जरी रिवर क्रूज है, जो कि वाराणसी से लेकर के डिब्रूगढ़ तक चलने वाली है। Next question, which country launched Asia's first hydrogen powered passenger train? तो इन ये एशिया का first hydrogen powered passenger train जो है ये बन गया है इन चाइना। इसके अलावा वर्ल्ड का फर्स्ट कहाँ पे बन गया है? जर्मनी में। तो गाइज़ मैंने आपको ये सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी पढ़ाए हैं। अगर आप मेरे प्रीवियस जो मंथली और वीकली Current Affairs को फॉलो करते हैं तो आपको ये सब बहुत ही ईजी लग रहा होगा, है ना। तो जल्दी अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं, अभी तक नहीं पढ़ रहे हैं, मतलब पढ़े हैं मंथली और वीकली Current Affairs को, ज़रूर उसको भी पढ़ लें क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको अभी नहीं लगेगा बट आप जब एग्ज़ाम में ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे तो डेफिनेटली आपको लगेगा कि आपको पढ़ना चाहिए था। ठीक है, तो इसलिए आप पहले से ही अच्छे से प्रिपेयर होके जाएँ एग्ज़ाम में। ओके, नेक्स्ट देखिए, which city will get India's first under water metro train in 2023? तो इंडिया का पहला अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन कहाँ पे बनने वाला है? ये बनने वाला है कोलकाता में। ये मैंने बार बार आपको बताया था कि रिवर हुगली के नीचे इसको बनाया जा रहा है in Kolkata. Okay, next question है, North India's largest floating solar project कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? इसे इनॉग्रेट किया गया है चंडीगढ़ में, जो कि धनस लेक जो है चंडीगढ़ में, वहाँ पे बनाया जा रहा है।
और इंडिया का largest floating solar power plant कहाँ पे है? ये रामागुंडम जो कि तेलंगाना में है, वहाँ पे है। ये हम क्या बात कर रहे हैं, नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा, ठीक है, ये है इंडिया का सबसे बड़ा कहाँ पे, तेलंगाना में, right. Next question, which platform became world's longest platform, railway platform? तो ये बन गया है हुबली जो रेलवे स्टेशन है वहाँ का, ये बन जाता है लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म, जिसकी लेंथ है 1.5 किलोमीटर। इनॉग्रेट किया गया था by our prime minister Narendra Modi. Next है world's first bamboo crash barrier installed in which state? तो फर्स्ट बैम्बू क्रैश बैरियर को इंस्टॉल किया गया है महाराष्ट्र में। इसकी जो लेंथ है ये 200 मीटर है। इसको महाराष्ट्र हाईवे जो कि चंद्रपुर और यावतमल को कनेक्ट करती है वहाँ पे बनाया गया है। अगला question, who became first female to operate Vande Bharat express train? तो ये बन जाती हैं सुरेखा यादव, जिन्होंने सोलापुर से लेकर के सी एस एम टी जो महाराष्ट्र में पड़ता है वहाँ तक इन्होंने इसे ड्राइव किया। और रेलवे मिनिस्टर कौन है हमारे? ये हैं अश्विनी वैष्णव। अगला question, Nitin Gadkari unveiled India's first methanol run buses in which city? तो नितिन गडकरी जो हैं इन्होंने फर्स्ट मेथनॉल रन बसेस जो हैं इसे इनॉग्रेट किया है बेंगलुरु में। तो इसके बाद देखिए मैंने आपसे पूछा था कि नितिन गडकरी क्या हैं, कौन से मिनिस्टर हैं, तो यहाँ पे देखिए लिखा है road and transport highway minister हैं ये हमारे। इसके साथ मेथनॉल का फॉर्मूला भी याद रखिए, केमिक-, केमिकल जो नेम है इसका ये है C S three O H. तो आपके एग्जाम में डायरेक्टली ये भी पूछा जा सकता है। Okay, next question, world's first palm leaf manuscript museum has been opened in which state? तो वर्ल्ड का पहला पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम जो है ये केरला में बनाया गया है, ठीक है, त्रिवेंद्रम में यानी कि तिरुवनंतपुरम में बनाया गया है, केरल, ये केरला के कैपिटल में ये पहला पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम। बात करें केरला के सीएम कौन है? पिनरई विजयन यहाँ के सीएम हैं। Next, which country will become world second solar manufacturer by 2026? तो सेकेंड लार्जेस्ट यहाँ पे सोलर मैन्युफैक्चरर बन जाएगी इंडिया, है ना। तो इंडिया जो है यहाँ पे इसकी सोलर कैपेसिटी जो है 10 गीगावाट्स हो जाएगी by 2030। Next, who has released the first edition of Dogri version of constitution? ठीक है, तो डोगरी लैंग्वेज में यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को लॉन्च किया गया है, ये किया गया था बाय किरण रिजिजू, है ना। तो ये है, और ये कहाँ पे स्पोकन है, मतलब जो डोगरी लैंग्वेज है कहाँ पे बोली जाती है, ये जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। Okay, next question, which country became first to approve Oxford malaria vaccine for children? तो ऑक्सफोर्ड जो मलेरिया का जो वैक्सीन होता है, ठीक है, उसको यहाँ पे किस कंट्री ने अप्रूव किया ये आपको बताना है। ये अप्रूव किया गया है बाई घना, ठीक है।
Next, world's third largest cricket stadium will be built in which city? तो वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाने वाला है जयपुर में। तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है? हमने इसको बार बार पढ़ा है क्योंकि आईपीएल का फाइनल मैच अभी फ़िलहाल वहीं पे हुआ था, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जो कि गुजरात में है। सेकेंड लार्जेस्ट है मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम, जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। Okay, next question, India's first three D print post office has been set up in which city? तो first three D printed post office बनाया गया है यहाँ पे बैंगलोर में। इसके साथ जो है इंडिया का first three D printed house जो है आईआईटी मद्रास के द्वारा बनाया गया है। First three D printed cornea जो है आईआईटी हैदराबाद के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। और वर्ल्ड का first three D printed rocket engine जो है इसका नाम है एजनीलेट। Okay, next, which state is going to construct world's first three D printed temple? ठीक है, अभी तक हमने बात करी पोस्ट ऑफिस एंड ऑल, अब आता है थ्री डी प्रिंटेड टेम्पल। ये बनाया जा रहा है इन, ओके सॉरी, ये बनाया जा रहा है in Telangana. Okay, next, who has become the first Indian to win youth world championship? तो यूथ वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीतने वाले बन गए हैं कौन? पार्थ सलुंके, जो कि एक आर्चरी के प्लेयर हैं। Next, who became the first IAF women officer to receive gallantry award? तो पहली आईएएफ वुमेन ऑफिसर जिन्हें गैलेंट्री अवार्ड मिला है ये बन जाती हैं Avani Chaturvedi. Next question, which state became the first state to adopt a water budget? तो वाटर बजट अडॉप्ट करने वाली पहली स्टेट बन जाती है केरला, ताकि ये समर वाटर जो शॉर्टेज होता है उसके लिए ये इन्होंने अपना वाटर बजट यहाँ पे लाया है। नेक्स्ट है, which among the following is going to become India's first carbon neutral village? तो फर्स्ट कार्बन न्यूट्रल विलेज बन जा रही है कौन? भिवंडी। नेक्स्ट है, which country became the first country to ban thin film plastic bag? तो न्यूजीलैंड है वो कंट्री जिसने थिन फिल्म जो प्लास्टिक बैग्स होते हैं उन्हें बैन किया है। नेक्स्ट है, एप्पल का first store in India has been open in which city? तो एप्पल का पहला स्टोर यहाँ पे मुंबई में इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट है, which bank has become the first public sector bank in India to offer merchants the convenience of making UPI payments through RuPay credit card? ठीक है, तो रुपे क्रेडिट कार्ड से आप यहाँ पे यूपीआई पेमेंट्स कर सकते हो, ऐसा फैसिलिटी दिया गया है बाय कैनरा बैंक। तो बैंक एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, which state became first in India to have hundred percent electrified railway network? तो कौन सी स्टेट है जहाँ पे पूरी तरीके से इलेक्ट्रीफाइड रेलवे नेटवर्क्स हैं? ये बन जाती है कौन? गुजरात। ओके सॉरी, यहाँ पे गुजरात नहीं होगा, नहीं नहीं बिल्कुल गुजरात नहीं होगा, इसका आंसर हरियाणा है। ओके, यहाँ पे थोड़ी गलती हो गई है, इसे बी कर लीजिएगा आप। नेक्स्ट है, who is the first transgender woman to be crowned as Miss Netherlands? तो पहली यहाँ पे ट्रांसजेंडर वुमेन जिन्हें मिस नीदरलैंड्स दिया गया है वो बन जाती हैं Rikkie Valerie Kollé. Okay, नेक्स्ट है who has been awarded with first Kala Kranti life time achievement award. तो first Kala Kranti life time achievement award दिया गया है पी डी बॉल को। Next question, who has become the first women to become director at I I T. तो डायरेक्टर एट आई आई टी पहली बार कोई वुमेन बन रही हैं, ये बन गई हैं कौन? प्रीति अघालयाम। नेक्स्ट है वर्ल्ड लार्जेस्ट रामायण टेम्पल, ठीक है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा लार्जेस्ट जो रामायण टेम्पल है ये बनाने जा, बनने जा रहा है इन बिहार, जो कि 500 करोड़ के एस्टिमेटेड कॉस्ट से बनने वाला है और ये 2025 तक कंप्लीट हो जाएगा कंस्ट्रक्शन इसका। ओके, ठीक है। इसके बाद देखिए और कुछ यहाँ पे इंडिया के जो गोल्स होते हैं ना, कि इंडिया जो है नेट ज़ीरो कार्बन एमिटर बन जाएगा, रेलवे, इंडियन रेलवे की बात हो रही है, ठीक है, 2030 तक ये बन जाएगा। इंडियन रेलवे जो है 100% इलेक्ट्रिसिटी पे चलेगा बाई 2024। इसके बाद इंडियन रेलवे का टारगेट है to electrify broad gauge routes by 100% कब तक? 2023 तक। तो आपको ये दोनों पॉइंट्स तो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको दोनों ही अच्छे से याद रखने हैं। इसके अलावा देखिए और कुछ फर्स्ट हैं जो यहाँ पे हमने मेंशन किए हैं। वर्ल्ड का पहला Asian king vulture conservation inaugurated in Uttar Pradesh में इसे इनॉग्रेट किया गया है। इंडिया की पहली semi high speed regional rail service जो है इसका नाम है रैपिडेक्स। नेक्स्ट है वर्ल्ड की पहली लिक्विड हाइड्रोजन पावर्ड फेरी जो है ये नॉर्वे में बनाया गया है। नेक्स्ट है इंडिया की पहली district to provide basic documents to all tribals, ये बन जाता है वायनाड। और नेक्स्ट है इंडिया की पहली ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट, ये बनाई गई है कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। ओके, तो ये थे हमारे सारे यहाँ पे first in India and world. अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, इसे आप हमें कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइएगा। क्वेश्चन देखिए, who became first women officer deployed at Siachen at over 15,600 feet. तो इसका आंसर आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है गाइज। तो ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें और शेयर करें, और ऐसे ही एग्ज़ाम रिलेटेड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day.